खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति मंत्री रमेश चंद्र मीणा ने केंद्रीय खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री रामविलास पासवान से मांग की है कि साल 2011 की जनगणना के आधार की बजाय वर्तमान जनसंख्या के आधार पर और कोविड 19 के कारण उत्पन्न स्थितियों को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार नई स्कीम बनाकर गेहूँ का आवंटन कर खाद्य सुरक्षा योजना से वंचित गरीबों को राहत प्रदान करे। खाद्य मंत्री शासन सचिवालय से केंद्रीय खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री के साथ राज्यों के खाद्य मंत्रियों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में शामिल हुए। उन्होंने कहा कि प्रदेश में प्रवासी मजदूरों और लॉकडाउन के कारण प्रभावित हुए विशेष श्रेणी के परिवारों के चिन्हीकरण का कार्य शुरू कर दिया है। केंद्र सरकार द्वारा प्रवासी मजदूरों के लिए आवंटित गेहूँ का वितरण एक जून से शुरू कर दिया जाएगा। खाद्य मंत्री ने कहा कि प्रदेश में केंद्र सरकार द्वारा समर्थन मूल्य पर गेहूँ की खरीद के लिए 17 लाख मीट्रिक टन का लक्ष्य निर्धारित किया है, लेकिन इस साल प्रदेश में गेहूँ की बम्पर पैदावार हुई है, जिस पर खाद्य मंत्री ने Kota संभाग, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, श्री गंगानगर जिलों के किसानों की मांग के आधार पर खरीद लक्ष्य चार लाख मीट्रिक टन से बढ़ाकर बीस दशमलव छियासठ लाख मीट्रिक टन करने की मांग की है।